संसद का शीतकालीन सत्र 4 दिसंबर से शुरू होने जा रहा है। उससे पहले राज्यसभा सदस्यों के लिए जारी दिशा निर्देश महत्वपूर्ण माने जा रहे हैं। सत्र को लेकर राज्यसभा सभापति ने उच्च सदन के सदस्यों के लिए कई दिशा निर्देश लागू किए हैं। शीतकालीन सत्र में किन किन नए नियमों को लागू किया गया है, देखिए इस रिपोर्ट में।
संसद का शीतकालीन सत्र 4 दिसंबर से शुरू होने जा रहा है, जो कि 22 दिसंबर तक चलेगा। सत्र के शुरू होने से पहले राज्यसभा में कुछ नए दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, जिनमें अन्य नियमों के साथ ही सदन में उठाए जाने वाले विषयों पर पहले ही पब्लिसिटी पर रोक की बात कही गई है। वहीं सभापति द्वारा नोटिस स्वीकृति तक साथी सदस्यों को भी इस बारे में जानकारी देने से मना किया गया है। जारी नए दिशा निर्देशों के अनुसार सदन में thank you, thanks, जय हिंद, वंदे मातरम जैसे नारे न लगाने की बात कही गई है। सदस्यों से सदन के अंदर या बाहर सभापति की आलोचना न करने के लिए कहा गया है। संसद सदस्यों को अप्रैल 2022 में पब्लिश हैंडबुक में उल्लेखित संसदीय परंपराओं और तौर तरीकों की याद दिलाई गई है। वहीं नए दिशा निर्देशों के अनुसार सदन में तख्तियां लहराने पर भी अब रोक लगा दी गई है। इसके अलावा सभापति के बोलने के दौरान सदस्यों को सदन न छोड़ने और सदन में शांति बनाए रखने के लिए भी कहा गया है। इसके साथ ही दिशा निर्देशों में सदन में एक साथ दो सदस्य खड़े नहीं हो सकते तो सदस्यों के सभापति के पास सीधा पहुंचने पर भी रोक लगाई गई है। इसके लिए उन्हें अटेंडेंट के हाथों पर्ची भेजनी होगी। इसके अलावा सदस्यों को लिखित भाषण नहीं पढ़ने की भी बात कही गई है। सदन में सदस्यों की मौजूदगी होनी जरूरी है। अगर बिना अनुमति के कोई सांसद 60 दिनों तक अगर सदन से गैर हाजिर रहता है तो उसकी सीट खाली घोषित की जा सकती है। db live ki report.